तो दोस्तों, अगर आप भी परेशान होते हैं ना कि रोज़ रोज़ टिफ़िन बॉक्स में क्या बनाएँ तो ये रेसिपी आपके लिए है। इसकी खासियत है, हेल्दी है, टेस्टी है और जल्दी बनेगी। सच में बहुत जल्दी बनेगी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। एक बड़ा सा मिक्सर जार ले लीजिए, उसमें आधा कटोरी मखाने, आधा कटोरी पोहा, एक कटोरी सूजी, आधा कटोरी दही, दो छोटी हरी मिर्च, एक कटोरी पानी। पानी की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा भी हो सकती है, थोड़ा थोड़ा आप ज़रूरत के हिसाब से ऐड कर लीजिएगा और एक स्मूथ रनिंग पेस्ट बनाकर हमें तैयार करनी है। एक बात का ध्यान देंगे, पेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ी ना हो, कुछ इस तरीके की स्मूथ एंड रनिंग हो। थोड़ा थोड़ा आप पानी ऐड करेंगे तो आपको समझ आ जाएगा, जैसे इडली डोसा का बैटर कैसे होता है वैसे बनाकर आपको रेडी करना है। अब उसके बाद मैंने इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर दिया। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। वैसे ये वाला स्टेप आप सीधा मिक्सर जार में भी कर सकते हैं, बट आपको मैं इसकी कंसिस्टेंसी अच्छे से दिखा सकूँ इसीलिए मैंने इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र किया। आप सब कुछ पीसते वक्त भी उसमें नमक ऐड कर सकते हैं, क्योंकि सुबह बहुत जल्दी होती है, मैं ये बात समझ सकती हूँ। अब उसके बाद यहाँ पर हमने कुछ चीज़ें ले ली हैं, आप अपनी पसंद से यहाँ पर चीज़ें ऐड भी कर सकते हैं, हटा भी सकते हैं। मैंने यहाँ पर फ्रोज़न कॉर्न लिए हैं, शिमला मिर्च ली है, हरा धनिया बारीक कटा हुआ, टमाटर लिए हैं बट उसके बीज निकाल दिए हैं, ठीक है। और मेरे पास उबला हुआ आलू था तो मैंने उसे भी छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। जो भी सब्जियां आपके बच्चे पसंद करते हो आप वो इसमें ऐड कर सकते हैं। कम से कम सब्जियां भी डाल सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छा, अगर इसमें ढेर सारी सब्जियां आपके पास सुबह के टाइम पे कई बार अवेलेबल नहीं होती है ना, तो आप इसमें टमाटर, प्याज और हरा धनिया डालिएगा, टेस्ट बहुत अच्छा आएगा, टेंशन मत कीजिएगा, ठीक है। अच्छे से मिक्स कर लिया सूखे मसालों को। उसके बाद यहाँ पर जो मिश्रण था उसको मैंने 10 मिनट के लिए छोड़ दिया था रेस्ट करने के लिए। जब तक आप सब्जियां काटेंगे ना 10 मिनट इसको हो ही जाएंगे। रेस्ट करके थोड़ा सा ये गाढ़ा हो चुका है, इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, इस तरीके का घोल हम यहाँ पर रखेंगे। और अब इसमें डालेंगे हम इनो फ्रूट सॉल्ट। अच्छे से उसे मिक्स कर लेंगे। एक ही डायरेक्शन में चलाते हुए आपको नीचे तक इसे मिक्स करना है। उसके बाद हमारा जो ये मिश्रण है ये एकदम परफेक्टली इंस्टेंटली रेडी हो जाएगा। अच्छा, जो मखाने मैंने इस्तेमाल किए थे ना, वो ड्राई रोस्ट करके आपको इस्तेमाल नहीं करने हैं, आप उनको कच्चा ही ऐसे ही यूज़ कर लेंगे, अच्छे से वो पिस जाएंगे, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। अब ये मिश्रण हमारा रेडी हो चुका है, हमने सब्जियां भी चॉप कर ली है। तो चलिए इस नाश्ते को फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को मैंने हेल्दी से हेल्दी बनाया है, क्योंकि बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में जितनी अच्छी चीज़ें आप डालें उतना अच्छा होता है। तो मैं यहाँ पर इसे बना रही हूँ थोड़े से देसी घी से।
बहुत ही कम क्वांटिटी में घी लगेगा। आप यहाँ पर इसे नॉर्मल ऑयल से या फिर बटर में भी बना सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है। थोड़ा सा घी लेकर मैंने इसको तवे पर चारों ओर स्प्रेड कर लिया है। अब जब तवा हमारा मीडियम हॉट होगा ना, तब इस मिश्रण को हम तवे पर डालेंगे। आप यहाँ पर इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, जिस शेप में मैं इसे रख रही हूँ ये उसी शेप में सेट हो जा रहा है। धीरे धीरे हल्का हल्का ये स्प्रेड होना शुरू होगा। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं ना, चम्मच की मदद से इसको बहुत ही हल्का सा स्प्रेड कर लीजिए। ऐसा इसलिए क्योंकि जब आप इसके ऊपर सब्जियाँ डालेंगे ना तो थोड़ा सा ये और स्प्रेड हो जाएगा। तो बहुत ही हल्का सा आप देख पा रहे हैं मैं वीडियो में किस तरीके से कर रही हूँ, बिल्कुल वैसे ही बहुत ही हल्का सा आप स्प्रेड कर लीजिए। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, मीडियम टू हाई पे भी रख सकते हैं आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट थोड़ा सा ध्यान रखिएगा अगर आप हाई फ्लेम पर रख रहे हैं तो। उसके बाद जो हमने सब्जियों की चॉपिंग बनाई थी ना, वो हम इसके ऊपर डालेंगे और उसके बाद हल्का सा हाथों से प्रेस कर सकते हैं आप या फिर चम्मच से प्रेस कर सकते हैं। ऐसा करने से सारी सब्जियां अंदर एकदम परफेक्टली चिपक जाएंगी। अच्छा, कई लोग ना सब्जियों को मिश्रण में डालकर भी इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो आप वैसे भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप सेपरेटली इसको ऐड नहीं करना चाहते ऊपर से, क्योंकि कुछ बच्चे होते हैं ना सब्जियों को देखकर ही मुंह बनाना शुरू कर देते हैं, तो आप इसको जो घोल बनाएंगे ना उसमें ये सब्जियां ऐड करके मिक्स कर लीजिएगा, फिर इतनी ज़्यादा उभरी हुई सब्जियां नहीं दिखेंगी। पर ये दोनों चीज़ें वैसे आपकी मर्ज़ी है, आप जैसे चाहें वैसे कर सकते हैं। अब एक साइड से जब इसका रंग अच्छे से सुनहरा हो जाएगा, फिर हम इसे टर्न करेंगे और दूसरे साइड से भी कुक कर लेंगे। इस रेसिपी को बनाने में आपको बहुत ज़्यादा तेल या घी की ज़रूरत ही नहीं लगेगी। बहुत ही जल्दी एकदम क्रिस्पी और हेल्दी सा नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये वाला साइड भी हमारा बहुत अच्छे से कुक हो चुका है। अब लास्ट में मैं क्या करती हूँ ना, इसके ऊपर डाल देती हूँ थोड़ी सी चीज़। उससे क्या होता है ना, ये सब्जियाँ भी छुप जाती है एंड इसका जो फ्लेवर है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। बच्चों को पसंद आना चाहिए, इसलिए मैं ये ऐड करती हूँ। वैसे ही ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड करें, चाहे तो स्किप करें, बट हमारे हेल्दी से मिनी मिनी उत्तपम बनकर तैयार हो चुके हैं। एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे ना तो आपको बेहद पसंद आएगी। आप इसे बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में दे सकते हैं, टोमेटो केचप के साथ या फिर किसी भी चटनी के साथ, ये बहुत अच्छे लगते हैं। लाइट वेटेड भी हैं, टेस्टी भी हैं और हेल्दी भी हैं। तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। अगर आपने ये पूरी वीडियो देखी है, आपको पसंद आई है, तो आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार आए हो तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, वहाँ पर क्लिक करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि जैसे ही मैं न्यू वीडियो डालूँ आपके पास उसकी अपडेट आए। आप सभी मुझे कमेंट्स करके बताते रहा करिए कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। आपके कमेंट्स पढ़कर मुझे बहुत अच्छा लगता है। नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ जल्दी मिलूंगी, तब तक के लिए बाय।